Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज 15 मार्च है और 14 मार्च और 15 मार्च के दोनों ही current affairs आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। क्योंकि 14 तारीख की वीडियो आपको उपलब्ध नहीं कराई गई थी तो 14 और 15 को एक साथ यहाँ पर कंबाइन करके उपलब्ध कराया जा रहा है। कल से रेगुलर डेट वाइज मिलेगी आपको वीडियो। Current affairs का यहाँ पर आपको रिवीजन भी कराया जाएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताए जाएंगे, स्टैटिक जीके के क्वेश्चन भी कवर कराए जाते हैं। चिंगारी जीत की इस वीडियो का पीडीएफ फाइल अगर आप लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इसे डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। किसी भी अलग जगह पर जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ पर जो पीडीएफ मिलेगा वो इनफ है 14 और 15 मार्च के current affairs. तो daily current affairs यहाँ पर ज़रूर देखें। शुरुआत करते हैं हमारे डेली मोटिवेशनल कोट से। हासिल होगी मंजिल भी, तू तैयारी करके तो देख, आग लगेगी फिर सीने में, तू चिंगारी बन के तो देख। आप सबको ये कोट पुराना लग रहा होगा, लेकिन ये हमारा डेली कोट है, इससे आपको एक एनर्जी मिलेगी, क्योंकि आप सबको चिंगारी बनना है, चिंगारी बनाना हमारा काम है। Current affairs जिस तरह से यहाँ पर daily current affairs आपको पढ़ाया जाता है, शायद कहीं पर नहीं पढ़ाया जाएगा, क्योंकि इस तरह की चीज़ें हर जगह नहीं बनाई जा, बताई जाती। जैसे कि रिविज़न कराया जाता है, स्टैटिक जीके के क्वेश्चन बताए जाते हैं, और इसके अलावा जो आपने बीते कुछ दिनों में पढ़ा उससे रिलेटेड आपको सवाल भी पूछे जाते हैं। डेली extra khurak और chingari prashn आपसे जो है वो डिस्कस किए जाते हैं। चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करके इसे एक्टिवेट कर लें, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। चलिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे कल के chingari prashn का उत्तर। कल जो हमने सवाल पूछा था, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है, इस क्वेश्चन का answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एसीटिलीन इसका answer होगा। ठीक है, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, कई लोग इसका answer एथिलीन कर रहे थे, तो एथिलीन नहीं होगा, एसीटिलीन इसका answer होगा। कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कच्चे फलों को जो है वो एसीटिलीन गैस का इस्तेमाल किया जाता है। अब बढ़ते हैं आज के current affairs की तरफ। प्रतिवर्ष विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे यानी विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस ये कब मनाया जाता है? 15 मार्च को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट answer होगा। यहाँ पर देखिए हर वर्ष 15 मार्च को ये मनाया जाता है। 2021 के लिए इसकी थीम याद रखिएगा, टैकल प्लास्टिक पॉल्यूशन, ये इसकी थीम है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छी तरह से आप नोट डाउन कर लीजिए। इसका उद्देश्य है ग्राहकों को किसी भी प्रकार की धोखाधड़ी से बचाना और उन्हें जागरूक बनाना। विश्व में पहली बार अमेरिका के भूतपूर्व राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी के द्वारा 15 मार्च उन्नीस सौ तिरासी को अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया गया था। केनेडी ने अपने भाषण में पहली बार उपभोक्ता अधिकारों की परिभाषा को रेखांकित किया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखिएगा, भारत में प्रतिवर्ष 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। ये जो बात कर रहे हैं हम लोग 15 मार्च की, ये विश्व उपभोक्ता दिवस है और भारत में हर साल 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। अगला सवाल है, प्रतिवर्ष पाई डे कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष पाई डे जो मनाया जाता है वो किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन सी यानी 14 मार्च को मनाया जाता है।
यहाँ पर आपको याद रखना है, हर वर्ष 14 मार्च को पाई दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिनिधि सभा के द्वारा 2009 में 14 मार्च को पाई दिवस के रूप में मान्यता देने का प्रस्ताव पारित हुआ था। इसके बाद से वर्ष 2019 में यूनेस्को ने पाई दिवस को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में घोषित किया। इंपॉर्टेंट फैक्ट यह है कि ज्यामिति के ज्यामिति में किसी वृत्त की परिधि की लंबाई और व्यास की लंबाई के अनुपात को पाई कहा जाता है। पाई का सिंबल आप सबको पता है ना, इस तरह से लिखते हैं। इसमें प्रत्येक वृत्त में यह अनुपात तीन दशमलव एक चार एक होता है, लेकिन दशमलव के बाद की ये पूरी संख्या का अब तक आकलन नहीं किया जा सका है, इसलिए इसे अनंत माना जाता है। और पाई में वैल्यू आप सबको मालूम है बाईस बटा सात यानी तीन दशमलव एक चार एक, और ये रिपीट होती रहती है, ये सब आपको पता है। गणित में पाई की वैल्यू बाईस बटा सात होती है, यह एक अपरिमेय संख्या है। अगला सवाल है, एमजी नरेगा के तहत रोजगार देने के मामले में किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? यानी मनरेगा के तहत रोजगार देने के मामले में किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? एमजी नरेगा का मतलब आप सबको पता है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, ठीक है, गारंटी अधिनियम आप कह सकते हैं, गारंटी एक्ट है ये एक्चुअली मनरेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसके अंतर्गत जो है किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? छत्तीसगढ़ ने। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर देखिए, मनरेगा के अंतर्गत रोजगार देने के मामले में छत्तीसगढ़ नंबर वन पोजीशन पर है। वित्तीय वर्ष 2020-21 में भारत सरकार ने 15 करोड़ मानव रोजगार सृजन का टारगेट रखा था। छत्तीसगढ़ में जो है एक कदम आगे बढ़कर 16 करोड़ छह लाख चौरासी हजार रोजगार का सृजन किया जा चुका है। इसके मामले में इसमें पश्चिम बंगाल जो है वो दूसरे और असम जो है वो तीसरे स्थान पर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखिएगा, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, जिसको एमजी नरेगा कहते हैं, भारत में लागू एक रोजगार गारंटी योजना है, जिसे 7 सितंबर 2005 को विधान के द्वारा अधिनियमित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में सबसे ज्यादा ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली महिला सिंगर कौन बनी है? ग्रैमी अवार्ड सबसे अधिक जीतने वाली महिला सिंगर बनी है, इनका नाम है Beyonce. Option A correct answer हो जाएगा, बियॉन्स। लॉस एंजल्स में कन्वेंशन सेंटर में आयोजित हुए तिरसठवें ग्रैमी अवार्ड में बियॉन्स ने इतिहास रच दिया है। पॉप सिंगर बियॉन्से 28वीं बार ये अवार्ड अपने नाम करने वाली पहली फीमेल सिंगर बन चुकी हैं। बियॉन्से ने एलिसन क्राउस के रिकॉर्ड को तोड़ा है। इस बार एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड टेलर स्विफ्ट को दिया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट यह है कि ग्रैमी अवार्ड को संगीत जगत में विश्व का सबसे प्रतिष्ठित सम्मान माना जाता है। पहली बार यह अवार्ड उन्नीस सौ उनसठ में दिया गया था। ग्रैमी अवार्ड को ग्रामोफोन अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है। अगला सवाल देखिए, देश का पहला सेंट्रलाइज्ड एसी रेलवे स्टेशन कहाँ बना है? देश का ये पहला सेंट्रलाइज्ड एसी रेलवे स्टेशन बना है, जिसका जो कि कहाँ पर बनाया गया है? बेंगलुरु में बनाया गया है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा।
देश का पहला केंद्रीकृत वातानुकूलित रेलवे टर्मिनल है ये, जो कि बेंगलुरु में बनकर तैयार हो गया है। रेलवे स्टेशन का नाम सर एम विश्वेश्वरैया टर्मिनल रखा गया है। यह टर्मिनल एयरपोर्ट और मेट्रो स्टेशन की तरह पूरी तरह एसी की सुविधा के साथ लैस होगा। इसे तैयार करने में 314 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। इसकी जानकारी रेल मंत्री पीयूष गोयल ने दी है। इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया यानी सर एम विश्वेश्वरैया को सन 1955 में भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। इन्हीं के नाम पर इस रेलवे स्टेशन का नाम रखा गया है, जो कि पूर्णतः वातानुकूलित रेलवे टर्मिनल है। इनका जन्म जो है ये कब हुआ था? 15 सितंबर को हुआ था। इंजीनियर डे के रूप में मनाया जाता है। इनका जन्म जो है 15 सितंबर को हुआ था और यही दिन जो है वो एम विश्वेश्वरैया के जन्मदिन है और इस दिन के अवसर पर इंजीनियर डे जो है वो मनाया जाता है। अगला सवाल देखने से पहले यहाँ पर current affairs का रिवीजन कर लीजिए। भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क कहाँ पर बनाया गया है? उत्तराखंड में बनाया गया है। भारत का पहला कवक पार्क यानी लाइकेन पार्क उत्तराखंड में बनाया गया है। दोनों ही सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हालांकि ये सभी सवाल इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पर दोनों उत्तराखंड से था इसलिए मैंने यहाँ पर आपको बताया। भारत का पहला hot air balloon wild life safari Madhya Pradesh के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में लॉन्च किया गया और भारत का पहला फायर पार्क उड़ीसा में बनाया गया है। भारत का पहला लिथियम रिफाइनरी गुजरात में बनाया जाएगा। भारत का पहला प्रवासी सेल गुजरात के सूरत में बनाया गया है और भारत का पहला चंदन संग्रहालय कर्नाटक के मैसूर में स्थापित किया गया है। भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा चंडीगढ़ से हिसार के बीच शुरू हुई है। भारत का पहला श्रमिक आंदोलन संग्रहालय केरल के अलाप्पुझा में शुरू किया जाएगा। अगला सवाल देखिए, हाल ही में बीजेपी के पूर्व नेता यशवंत सिन्हा किस पार्टी में शामिल हो गए हैं? हालांकि ये इन्होंने ये पहले बीजेपी में थे, अब राजनीति से में बहुत दिन तक एक्टिव नहीं थे, लेकिन अब ये फिर शामिल हुए हैं किसी पार्टी में, आपको उसका नाम बताना है। आंसर हो जाएगा Trinamool Congress, option number C. हाल ही में पूर्व केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के पूर्व नेता यशवंत सिन्हा तृणमूल कांग्रेस यानी टीएमसी में शामिल हो गए हैं। वर्तमान में भारत में आठ राष्ट्रीय पार्टियां हैं जो आपको याद रखनी है। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, जिसकी स्थापना 1980 में हुई थी। बहुजन समाज पार्टी यानी बीएसपी, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, जिसको सीपीएम कहा जाता है, उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई 1925 में इसको स्थापित किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनएस आईएनसी जिसको कहते हैं, अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना की गई थी। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी और इसकी स्थापना 1999 में हुई थी। तृणमूल कांग्रेस पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में हुई थी, जिसको टीएमसी कहते हैं। नेशनल पीपुल्स पार्टी एनपीपी 2013 में स्थापित हुई थी और ये एनपीपी के नाम से जानी जाती है। तो ये आठ जो है वो राष्ट्रीय पार्टियां आपको याद रखनी है। ये टीएमसी जो है कहाँ की, अभी हाल ही में चुनाव होने वाला है, कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में, और इसी की वजह से ये एक्टिव है। ये न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यशवंत सिन्हा उसमें शामिल हुए हैं। वहाँ की सरकार जो जो चुनाव होने वाला है वहाँ पर टीएमसी में ये शामिल हुए हैं, बीजेपी के खिलाफ समझ लीजिए आप एक तरह से। अगला यहाँ पर सवाल है, किस राज्य सरकार के द्वारा काला नमक चावल महोत्सव का उद्घाटन किया है? किस राज्य सरकार के द्वारा काला नमक चावल महोत्सव का उद्घाटन किया गया है? आंसर हो जाएगा Uttar Pradesh, option number D. यहाँ पर याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वर्चुअल माध्यम से सिद्धार्थनगर जिले में तीन दिवसीय कपिल वस्तु काला नमक चावल महोत्सव जो है वो उद्घाटन किया है। यह महोत्सव एक जिला एक उत्पाद यानी ओडीओपी के तहत आयोजित किया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट यह है कि चीन दुनिया का सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश है और भारत इसमें दूसरे स्थान पर है। Current affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में पाकिस्तान के बासमती चावल को जीआई टैग दिया गया है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन इसको कहते हैं, यानी जीआई टैग। असम के बोका चावल को जीआई टैग मिल चुका है और इसे ओरिजा सातिवा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हवाई अड्डे के द्वारा भारत का पहला समर्पित एक्सप्रेस कार्गो टर्मिनल लॉन्च किया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। भारत का पहला समर्पित एक्सप्रेस कार्गो टर्मिनल कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बेंगलुरु द्वारा लॉन्च किया गया है। यह विशेष रूप से अंतर्राष्ट्रीय कोरियर के निर्यात और आयात के लिए है। महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे याद रखिएगा, ये स्टैटिक जीके के कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? हैदराबाद, तेलंगाना में। श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? अमृतसर, पंजाब में। लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गुवाहाटी, असम में है। और बीजू पटनायक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भुवनेश्वर, ओडिशा में है। वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पोर्ट ब्लेयर, अंडमान निकोबार द्वीप में है। और सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अहमदाबाद, गुजरात में है। आप सबको पता है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? ये तो आप सबको पता है न्यू दिल्ली में है, ठीक है, नई दिल्ली इसका आंसर होगा। तो ये सभी इंपॉर्टेंट हवाई अड्डे थे जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं, इन सबको आपको याद रखना है। अगला सवाल है, भारत किस देश को मात देकर विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में दुनिया का चौथा सबसे बड़ा देश बन चुका है? तो भारत ने हाल ही में ऐसा करने वाला ये चौथा देश बन चुका है और किस देश को मात दी है ये सवाल पूछा गया है, रूस को। तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। भारत ने रूस को मात देते हुए यानी पीछा पीछा छोड़ करते हुए विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में दुनिया का चौथा सबसे बड़ा देश बन चुका है। दोनों देश के विदेशी मुद्रा भंडार में तेजी से वृद्धि के बाद इस साल गिरावट आई है। हाल के सप्ताह में रूसी में तेजी से गिरावट आई है। रूसी जो भंडार था, मुद्रा भंडार, उसमें तेजी से गिरावट आई है। चीन के पास सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार है। चीन के बाद जापान का नंबर है और उसके बाद स्विट्जरलैंड का। इसके बाद नंबर आता है भारत का, जो कि चौथे पोजीशन पर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट यह है कि विदेशी मुद्रा भंडार किसी भी देश के केंद्रीय बैंक के द्वारा रखी गई धनराशि या अन्य परिसंपत्तियां हैं, ताकि ज़रूरत पड़ने पर वह अपने देनदारियों का भुगतान कर सके।
इस तरह की मुद्राएं केंद्रीय बैंक जारी करता है। अगला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हज़ार रन बनाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? इंटरनेशनल टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हज़ार रन बनाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? इसका आंसर हो जाएगा option number D, Virat Kohli. यहाँ पर याद रखना है, भारतीय कप्तान Virat Kohli international T twenty cricket में तीन हज़ार रन बनाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। अब टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में विराट कोहली के बाद रोहित शर्मा का नंबर आता है जो दूसरे नंबर पर है। न्यूजीलैंड के मार्टिन गप्टिल का नंबर है जो कि तीसरे नंबर पर है और ऑस्ट्रेलिया के एरोन फिंच का नंबर आता है जो कि चौथे नंबर पर है। सबके स्कोर यानी उन्होंने कितने रन किए हैं वो सब यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है, तो इसको अच्छी तरह से देख लीजिएगा। Current affairs रिवीजन में याद रखना है, हाल ही में भारतीय बल्लेबाज रोहित शर्मा हंड्रेड टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेलने वाले भारत के पहले जबकि दुनिया के दूसरे पुरुष क्रिकेटर बने थे। वेस्टइंडीज के कायरन पोलार्ड यानी किरण पोलार्ड यहाँ पर है, किरण पोलार्ड अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी के एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले दुनिया के दूसरे बल्लेबाज बने हैं और पहले नंबर पर युवराज सिंह का नाम आता है, ये भी आपको याद रखना है। अगला सवाल है, हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी 2021 का फाइनल मुकाबला किस टीम ने जीता है? यानी विजय हजारे ट्रॉफी 2021 किसने जीता? इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंबई ने जीता है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर आपको याद रखना है, विजय हजारे ट्रॉफी 2021 के फाइनल मैच में मुंबई की टीम ने प्रदर्शन करते हुए बेहतर प्रदर्शन करते हुए उत्तर प्रदेश को छह विकेट से हराया। यानी रनर अप कौन रहा? उत्तर प्रदेश रहा। जीता कौन है विजय हजारे ट्रॉफी? मुंबई जीता है। मुंबई ने ये चौथी बार ये कब्जा किया है इस टीम इस ट्रॉफी पर। यह मुकाबला दिल्ली के अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया है। मुंबई टीम की कप्तानी भारतीय युवा बल्लेबाज पृथ्वी शॉ ने की। पृथ्वी शॉ विजय हजारे ट्रॉफी के सीजन में 800 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बन चुके हैं। काफी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। Current affairs रिवीजन में याद रखना है, हाल ही में दिनेश कार्तिक की कप्तानी में तमिलनाडु की टीम ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021 के फाइनल मुकाबले में बड़ौदा को सात विकेट से हराकर यह खिताब अपने नाम किया था। अगला सवाल है, ओडीआई क्रिकेट में 7000 रन बनाने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी है? ओडीआई क्रिकेट में 7000 रन बनाने वाली पहली महिला क्रिकेटर का नाम आपको बताना है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा Mithali Raj, option number C. यहाँ पर याद रखिएगा, भारतीय महिला बल्लेबाज मिताली राज वनडे इंटरनेशनल में 7000 रन पूरा करने वाली पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं। मिताली राज वनडे क्रिकेट में 6000 रन पूरा करने वाली भी पहली महिला क्रिकेटर बनी थी। इसके बाद अगला जो स्टेप था वो 7000 रन का है, वो भी इनके नाम हो गया है। उन्होंने साल 1999 में इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू किया था। और यहाँ पर मिताली राज के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा, इनको 2003 में अर्जुन पुरस्कार दिया गया है, 2015 में पद्मश्री दिया गया है जो कि भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार होता है। अब बात करेंगे करंट अफेयर्स रिवीजन की। हाल ही में मिताली राज अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 10,000 रन पूरा करने वाली विश्व की दूसरी और भारत की पहली महिला बल्लेबाज बन चुकी हैं।
अगला सवाल है, ओलंपिक का टिकट हासिल करने वाली पहली भारतीय तलवारबाज कौन बनी है? ओलंपिक का टिकट हासिल करने वाली पहली भारतीय तलवारबाज का नाम क्या है? आंसर होगा भवाना, Bhavani Devi. Option A correct answer होगा। यहाँ पर याद रखिएगा, तमिलनाडु की भवानी देवी इस साल होने वाले टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय तलवारबाज बन गई हैं। भवानी ने समायोजित आधिकारिक रैंकिंग यानी एओआर के आधार पर ओलंपिक क्वालिफिकेशन हासिल किया है। भवानी ने 2017 में आइसलैंड में पहली बार कोई इंटरनेशनल टूर्नामेंट जीता था। साथ ही इंटरनेशनल टूर्नामेंट में तलवारबाजी यानी फेंसिंग में मेडल जीतने वाली पहली खिलाड़ी भी थी। करंट अफेयर्स रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में थॉमस बाच को दोबारा अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। वह 2025 तक यानी चार साल के लिए चुने गए हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रिसेंट क्वेश्चन आपको यहाँ पर रिवाइज कराया जाता है हर क्वेश्चन के साथ, तो इसको अच्छी तरह से देखा कीजिए। हाल ही में साहित्य अकादमी पुरस्कार की घोषणा हुई है। यह पुरस्कार कितनी भाषा के लिए दिया जाता है? साहित्य अकादमी अवार्ड जो है वो कितनी भाषा के लिए दिया जाता है? ये काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चौबीस भाषाओं में दिया जाता है। ठीक है, यहाँ पर देखना है, अरुंधति सुब्रमण्यम ने अंग्रेजी में अपनी कविता संग्रह व्हेन गॉड इज ट्रेवलर के लिए 2020 का साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता है। अनामिका ने हिंदी में अपनी कविता संग्रह टोकरी में दिगंत उनकी गाथा 2014 के लिए ये पुरस्कार जीता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। यह 24 भाषाओं में यानी आठवीं अनुसूची में उल्लिखित 22 आधिकारिक भाषाएं और राजस्थानी और अंग्रेजी ये दो अलग हैं जो कि आठवीं अनुसूची के अनुसार नहीं है, तो टोटल 24 भाषाएं हो जाती है। अगर आपसे सवाल पूछता है कि आठवीं अनुसूची में उल्लिखित कितनी भाषाओं में दिया जाता है, तो फिर 22 आधिकारिक भाषा आपको मालूम है कि आठवीं अनुसूची के अंदर 22 भाषाएं हैं, इसलिए 22 भाषाओं में ये दिया जाता है। लेकिन दो लोकल लैंग्वेज है, एक राजस्थानी और अंग्रेजी, इसमें भी दिया जाता है, इसलिए टोटल अगर भाषा पूछी जाती है साहित्य अकादमी पुरस्कार की तो फिर ये आंसर हो जाएगा 24। तो प्रकाशित, इसमें प्रकाशित उत्कृष्ट साहित्यिक कार्यों के लिए सम्मानित किया जाता है 24 भाषाओं में। पुरस्कार के विजेता को पट्टिका और 1 लाख रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाता है। अगला सवाल है, हाल ही में रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम का नाम किस खिलाड़ी के नाम पर रखा गया है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, Shoaib Akhtar के नाम पर रखा गया है, क्योंकि ये एक पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं और ये एक काफ़ी तेज गेंदबाज थे। ठीक है, तो इस वजह से इनका नाम रावलपिंडी एक्सप्रेस के जो है इनको कहा जाता था। पाकिस्तान के रावलपिंडी में के आर एल स्टेडियम का नाम बदलकर जो है अब शोएब अख्तर क्रिकेट स्टेडियम कर दिया गया है। शोएब अख्तर जो कि रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से दुनिया भर में मशहूर हैं। करंट अफेयर्स रिवीजन में याद रखना है, हाल ही में गुजरात के मोटेरा स्टेडियम का नाम बदलकर क्या किया गया है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम रखा गया। यह विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। लखनऊ में स्थित इकाना अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का भी नाम बदला गया है। भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी अंतर्राष्ट्रीय इकाना क्रिकेट स्टेडियम कर दिया गया है।
अगला सवाल देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने किस साउंडिंग रॉकेट को लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आर एच फाइव सिक्सटी यानी आर एच पाँच सौ साठ, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने sounding rocket R H five sixty launch किया है। ये दो स्टेटस रॉकेट ऊंचाई के साथ हवा के व्यवहारिक बदलाव और प्लाज्मा डायनामिक्स पर अध्ययन करेंगे। इस रॉकेट को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था। हाल ही में इसरो के द्वारा P S L V C fifty one rocket के जरिए ब्राजील में अमेजोनिया वन उपग्रह के साथ 18 अन्य उपग्रह को अंतरिक्ष में भेजा गया है। यह इसरो का तिरपनवां polar satellite launch vehicle mission है। अगला सवाल देखिए, हाल ही में ब्रिक्स सी जी ई टी I की पहली बैठक अध्यक्षता जो है वो किस देश ने की है? ब्रिक्स सी जी ई टी I की पहली बैठक की अध्यक्षता किस देश के द्वारा की गई है? आंसर हो जाएगा भारत के द्वारा। आप सबको पता है ब्रिक्स के अंदर कौन-कौन से देश हैं। ब्रिक्स के अंदर होता है ब्राजील, रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। तो ये पाँच देश आपको नाम याद रखना है, ये ब्रिक्स के मेंबर हैं। आगे यहाँ पर देख लीजिए, हाल ही में BRICS contact group of economic and trade issue, इसने भारत की अध्यक्षता में अपनी पहली बैठक जो है वो आयोजित की है। बैठक की थीम क्या थी? BRICS at fifteen, intra BRICS cooperation for continuity, consolidation and consensus. BRICS के बारे में तो आपको हमने बता दिया कि इसका मतलब क्या है, Brazil, Russia, India, China and South Africa, ये इसका स्टैंड फॉर्म होता है, यानी इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, इसमें ये देश शामिल है। 2010 में दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया और इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा। ठीक है, पहले ब्रिक्स में जो है ये चार देश ही होते थे, लास्ट में 2010 में कौन जुड़ा? दक्षिण अफ्रीका यानी साउथ अफ्रीका। मार्च 2011 में दक्षिण अफ्रीका ने पहली बार चीन के सान्या में तीसरे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लिया था। किसे asset reconstruction company India limited का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Asset reconstruction company India limited का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है पल्लव मोहपात्रा को। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल है, हाल ही में जोमैटो खबर में बना हुआ है यानी चर्चा में है, जोमैटो के संस्थापक कौन है? जोमैटो जो है एक ऑनलाइन फूड डिलीवरी जो है वो प्लेटफॉर्म है, इसके संस्थापक का नाम पूछा गया है। दीपंदर गोयल और पंकज चड्ढा, ये दोनों ही इसके संस्थापक हैं। तो ऑप्शन ए और बी करेक्ट आंसर होगा, यानी डी ऑप्शन में दिया गया है ए और बी दोनों, तो यहाँ पर दीपेंद्र गोयल और पंकज चड्ढा इसके संस्थापक हैं, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। जोमैटो की स्थापना वर्ष 2008 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में है। सीईओ इसके दीपेंद्र गोयल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, turn around India 2020 surmounting past legacy, इस पुस्तक के लेखक कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा R P Gupta, option C correct answer होगा।
extra khurak की बारी है। आज extra khurak के कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर आपके सामने ट्रॉफी से रिलेटेड हैं। रणजी ट्रॉफी की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी? उसके बाद है दुलीप ट्रॉफी की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी? देवधर ट्रॉफी की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी? विजय हजारे ट्रॉफी की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? इन सभी क्वेश्चंस का आंसर एक एक करके देख लेते हैं। पहला जो रणजी ट्रॉफी है 1934 में इसकी शुरुआत हुई थी। दूसरा दिलीप ट्रॉफी है, इसकी शुरुआत 1961 में हुई थी। तीसरा है देवधर ट्रॉफी, इसकी शुरुआत 1974-75 में हुई थी। और जो चौथा है विजय हजारे, ये हुई थी 2002-3 में, ठीक है। इसके बाद देखिए जो पांचवा है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, ये हुई थी 2008-2009 में इसकी शुरुआत हुई थी। तो पांचों क्वेश्चन यहाँ पर हमने देखा। अब बारी है आज के chingari prashn की। महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 10,000 रन पूरे करने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई हैं? इस क्वेश्चन का आंसर आप सबको बताना है। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। कमेंट बॉक्स में आप सबको इसका आंसर जरूर लिखना है। उम्मीद करते हैं आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.